Sir hello guys, welcome back to the channel. I hope you are absolutely fine. नमस्कार दोस्तों। तो यार आज बात करने वाले हैं realme six i के बारे में, जो कि लॉन्च हुआ है कल ही फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट पे। तो सबसे पहले बात करता हूँ प्राइस की, किस प्राइस पे लॉन्च हुआ है। सबसे पहले बता दूँ यार, these are the Chinese phones, totally depend on you whether you have to buy or not, this is your choice, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं प्राइस की। तो यार दो वेरिएंट में लॉन्च करा है, four G B and sixty four G B internal, six G B and sixty four G B internal, black and white दो कलर में है। And four G B sixty four variant की बात करूँ प्राइस की, तो यार थर्टीन थाउजेंड की प्राइस रखी है। Six G B and sixty four G B की फिफ्टीन थाउजेंड प्राइस रखी है, जो पर्सनली मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। Four G B and sixty four G B की तरफ आप जा सकते हैं, this depends on you, ठीक है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रील आपको दिखा देता हूँ इसकी वीडियोस कैसा है स्मार्टफोन्स। तो मैं वीडियो चालू करता हूँ, साथ में मैं आपको बताता रहूँगा क्या इसके फीचर्स, बैकग्राउंड में मेरा मेरी आवाज़ आती रहेगी और वीडियो चलती रहेगी। तो शुरू करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। Let's roll the intro. तो यार सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी डिस्प्ले की। तो यार डिस्प्ले इसमें दी हुई है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की full H D plus display है, नाइन्टी हर्ट्ज़ का अल्ट्रा स्मूथ डिस्प्ले है, जो कि आपके एक्सपीरियंस को बहुत ही अच्छा बना देता है। And ninety point five percent का स्क्रीन टू बॉडी रेशियो, ये भी एक अच्छी बात है। बहुत ही कम बेजल्स मिलेंगे आपको इस फोन्स में। एंड ये तो रही डिस्प्ले की बात। और डिज़ाइन की बात कर लो तो यार पॉलीकार्बोनेट का बैक है, पीछे क्वाड कैमरा सेटअप दिया हुआ है। एंड साइड में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा और पंच होल डिज़ाइन दी हुई है। और राइट साइड में आपको वॉल्यूम रॉकर्स बटन मिल जाएगी, सिम कार्ड ट्रे मिल जाएगी and U S B C type मिलेगा आपको with three point five M audio jack के साथ, विद टू माइक्रोफोन्स। तो ये तो रही डिज़ाइन एंड डिस्प्लेस की बात। आगे बात करते हैं परफॉर्मेंस की। तो यार परफॉर्मेंस में मेरे को इसमें बहुत ही अच्छा लगा है, इन्होंने रखा है हीलियो का, मीडियाटेक का Helio G ninety T processor, बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है। आप मतलब बहुत ही स्मूथ गेमिंग कर सकते हैं आराम से। अगर आप पर्सनली गेमिंग के लिए फ़ोन लेना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड बिल्कुल कर सकता हूँ on the basis of processor, ठीक है। तो ये तो रही अपने प्रोसेसर की बात। एंड एंड्रॉयड टेन दिया आपको latest with Realme U I, जो कि आपको रहेगा। तो एड्स तो इसमें भी कम ही आते हैं, बट I personally think बहुत कम ऐड आते हैं या आते ही नहीं है। realme का ये थोड़ी बात अच्छी लगी है मेरे को। एंड ए आर एम का अपने five G seventy six G P U दिया हुआ है, तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। और प्रोसेसर यार ट्वेल्व नैनोमीटर टेक्नोलॉजी बेस है, तो बैटरी इतनी एफिशिएंट नहीं रहेगी आपकी, थोड़ी बैटरी खा सकता है, बट हाँ एक पावरफुल प्रोसेसर है तो बैटरी तो खाएगा। तो ये तो रही आपके प्रोसेसर की बात। और बैटरी की बात कर लेते हैं यार, four thousand three hundred M A H की बैटरी दी हुई है। ट्वेंटी what का फास्ट चार्जर आएगा बॉक्स में, but it support thirty watt fast charger, जो कि आपके फ़ोन को मात्र पचपन मिनट में फिफ्टी फाइव मिनट्स में चार्ज कर देगा पूरा।
और बैटरी में कुछ खास नहीं था, यही था। पर्सनली मेरे को थोड़ी सी कम लगी बैटरी, क्योंकि इस सेगमेंट में जो बाकी फ़ोन्स आ रहे हैं वो रख रहे हैं फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी। तो होपफुली यार बैटरी बढ़ा देता तो और भी अच्छा रहता, बट ठीक है बैटरी अभी ट्वेंटी what fast charger आप चला सकते हो और थर्टी what का आप ले भी सकते हो चाहो तो, ये एक अच्छी बात लगी है मेरे को इसमें। और अब बात करते हैं यार कैमरा की। तो कैमरा इसमें क्वाड कैमरा सेटअप दिया हुआ है आपके लिए अड़तालीस मेगापिक्सल का। तो प्राइमरी कैमरा अड़तालीस मेगापिक्सल मिलेगा आपको एंड एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलेगा, दो मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस के लिए मिलेगा और दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस के लिए मिलेगा। तो कैमरा इसमें बहुत ही ठीक ठाक कैमरा है, बजट सेगमेंट का एकदम ठीक चलो कैमरा जैसे आप बोलते हैं। और सोलह मेगापिक्सल का पंच होल डिजाइन के साथ फ्रंट कैमरा दिया हुआ है। तो ये तो रही सारा इसके अंदर जो भी माल मसाला भरा हुआ है realme ने उसके बारे में बातें। एंड आउटडोर्स मैंने बता दी। और एक दो कुछ अच्छे फीचर्स लगे हैं मेरे को पर्सनली कि एक तो वाटर रेजिस्टेंस बोले तो स्प्लैश रेजिस्टेंस है, वाटर रेजिस्टेंस तो नहीं, स्प्लैश रेजिस्टेंस है। अगर मान लो कोई भी छींटे लग जाते हैं आपके फ़ोन्स पे तो उनको ये आराम से सह लेगा, कोई दिक्कत आएगी नहीं इसमें। तो ये तो रही सारा इसका लेखा जोखा। अब बात करते हैं इसकी प्राइस रेंज की। तो प्राइस रेंज से पहले बता दूं कि यार एक सौ नब्बे ग्राम इसका वेट है, तो वेट भी ठीक ठाक है, ज़्यादा हैवी नहीं है। बट अगर बैटरी को देखें तो लिटिल बिट हैवी लग रहा है मेरे को वेट, ठीक है। तो इस प्राइस रेंज में मैं आपको रिकमेंड बिल्कुल करता हूँ। कौन सा variant, four G B and sixty four G B and and it's totally depend on you whether you buy or not. तो वो आपके ऊपर है यार, आपको खरीदना नहीं खरीदना है। एंड चाइनीज़ फ़ोन है बेहद, बट realme दावा कर रही है कि हम स्मार्टफोन इंडिया में बना रहे हैं। देखते अब क्या पता बना रहे हैं नहीं बना रहे हैं, वो तो अब realme वाले ही जाने, अपन क्या कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि नॉन चाइनीज़ फ़ोन्स भी आएंगे मार्केट में, जैसे कि एम थर्टी वन एस आ रहा है, बहुत किलर फ़ोन लग रहा है, और उसका प्रोसेसर क्या होगा ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो यार यही थे सारे इसके फीचर्स। उम्मीद करता हूँ अगर आप यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब मारो एंड वीडियो को लाइक करो एंड ये वीडियो शेयर्स करो आपके जो भी फ्रेंड्स हैं जो पर्सनली इस फील्ड में अच्छा अच्छा लगता है अगर वीडियो आती है इस तरह की और वो नॉलेज लेना चाहते हैं इस बारे में, तो पर्सनली मैं कहूँ उनको ही शेयर करें यार। जो नहीं देखते उनको वीडियोस मत शेयर करें क्योंकि ऑडियंस रिटेंशन कम होता है। एंड thanks for watching. अगर आप यहाँ तक आए तो take care, till next time, bye bye, have a nice day.